पवन सिंह को आप हाथ पकड़ के आगे बढ़ाए हैं।
जी।
अ, ये भोजपुरी में सब कोई सब किसी को पता है, जैसा कि आपने बोला था कि वो आए थे एक जीन्स पहन के आपके पास, ये पिछले हाँ पिछले इंटरव्यू में आपने बोला था।
जी। हाँ, आठ साल की उम्र में मिला था। जी।
अ, आप गायक बनाए पवन सिंह को, आप हीरो बनाए पवन सिंह को, आप नेता कब बना रहे हैं? क्या प्लानिंग है?
देखिए
सांसद बना रहे हैं, विधायक बना रहे हैं, क्या बना रहे हैं? कौन से पार्टी से बना रहे हैं?
देखिए
बीजेपी से, जदयू से?
देखिए एक चीज़ बता रहा हूँ, उसका नाम है पवन।
हम्म।
पवन मतलब होता है हवा।
हम्म।
हवा को महसूस कर सकते हैं, हवा को पकड़ नहीं सकते।
हम्म।
तो नाम का चरितार्थ भी उसका जीवन है।
हम्म।
पवन सिंह को गायक बनाने में सिर्फ मेरा मेरा हाथ नहीं, सिर्फ मेरा हाथ नहीं, नहीं उनका टैलेंट भी है।
उनका टैलेंट भी है भोजपुरी में कहा जाए। हम्म।
उनके चाचा हैं अजीत सिंह जी, उनके बगैर पवन सिंह के जीवनी लिखी नहीं जा सकती।
हम्म। हम्म।
हाँ, सिनेमा, सिनेमा में अभूतपूर्व योगदान हमारा रहा है।
हम्म।
पवन सिंह की वजह से मेरे बहुत सारे जो मित्र पुराने थे फिल्मों में, वो लोग की नाराज़गी मुझे झेलनी पड़ी है।
हम्म। हम्म। हम्म।
नाराज़ रहे, मैं अपनी बुद्धि से उनके साथ काम किया, लेकिन नाराज़गी दिखती थी कि विनय बिहारी जो हैं सिर्फ पवन सिंह के लिए अच्छा गाने लिखते हैं, आ, अच्छे गाने जो है दूसरों के लिए नहीं लिखते।
हम्म। हम्म। हम्म।
फील्डिंग जो है पवन सिंह के लिए करते हैं, मेरे लिए नहीं करते हैं।
ये तो दिख रहा है भाई, आप तो फील्डिंग कर रहे हैं।
हाँ नहीं, नहीं, हाँ नहीं, हाँ बात सही।
आप जो है एक एक दिन में जो है उप मुख्यमंत्री से मुख्यमंत्री से सबसे मिला दिए, तो लोग तो कहेगा कि आप फील्डिंग करते हैं।
एक, एक, एक मिनट सुनिए।
हम्म।
देखिए, आप किसी के सहारे हो सकते हैं, आप किसी की तकदीर नहीं हो सकते।
ये बहुत बड़ी बात आपने बोला, तकदीर में।
मैं भी सहारा हूँ, पवन सिंह की तकदीर नहीं हूँ।
हाँ।
और एक बात बताइए, ठीक है, मैं अभी बोला ना, जब तुम मुझे अपना कहते हो अपने पे गुरूर आ जाता है, गाना है ना।
हम्म। हाँ।
मेरे कहने का मतलब है कि पवन सिंह को मैंने गीत दिया तो गीत तो हजारों लोगों को देता हूँ।
हम्म। हम्म।
पवन सिंह को मैंने फिल्में दी, बहुत लोगों को फिल्में दी, उस समय थी हमारी हस्ती, है ना।
हम्म। हम्म।
लेकिन आदमी अपनी काबिलियत से अपना मकाम बनाता है, सहयोग बहुत लोगों का हो सकता है।
कौन सा सीट पवन सिंह के लिए? आ, आरा, सारण,
देखिए, पहले तो एक बात बताए, मुझे इधर एक दंश, एक दंश झेलना पड़ रहा है।
चंपारण या आ, या वो बंगाल का जो आसनसोल है वो, या जहाँ पे पवन सिंह पैदा हुए हैं हावड़ा में, छः साल तक वहाँ पे रहे हैं वो, या बिहार का जो किशनगंज सीट है जो सबसे टफ है बीजेपी के लिए, वो कौन सा सीट?
अभी आपको मैं बताता हूँ। देखिए, पवन सिंह आज से 20 रोज पहले मुझे मिले
हम्म।
इस मकसद से, इस मकसद से।
हाँ हाँ। हम्म।
उन्होंने कहा चचा हमको आप एक घंटे का समय दीजिए।
हम्म।
बेटा तीन घंटे का समय ले लो, कहाँ ना बोलो। तो मेरे बहनोई साहब हैं, उनका उनकी ऑफिस है अपनी, उनका उसी में ऑफिस में स्टूडियो भी है, उनका म्यूजिकल चैनल भी चलता है। तो पवन सिंह जी मैक्सिमम वहीं ठहरते हैं, क्योंकि उस ऑफिस के बगल में पवन सिंह का अपना मकान भी बन रहा है। और मेरे बहनोई साहब जो हैं दीपक सिंह जी, उनका व्यवसायिक काम भी देखते हैं। उन दोनों में आ,
बहुत घनिष्ठता है।
हाँ बहुत घनिष्ठता है। यूँ समझ लीजिए दो जिगर एक जान है वो लोग, इस तरह की बातें हैं। तो मैं वहाँ गया, उन्होंने कहा कि मनोज तिवारी जी हों, चाहे रवि किशन जी हों, चाहे दिनेश जी हों, ये तीनों लोग बीजेपी के नहीं थे।
हम्म।
जैसे मनोज तिवारी जी सपा से चुनाव लड़े जोगी जी के विरुद्ध, जौनपुर से कांग्रेस से के रहे रवि किशन जी, और दिनेश लाल जी भी भले सामने आकर के कुछ नहीं कहे हो, लेकिन माननीय मुलायम सिंह जी के संपर्क में रहे हैं, उनका परिवार रहा है, ऐसी सूचना सबको है।
गोरखपुर से गोरखपुर से। रवि किशन जी। थे। हम्म।
किसी ने टिकट पाने के पहले बीजेपी के लिए प्रचार प्रसार नहीं किया, लेकिन मैं बीजेपी से 2014 से जुड़ा हूं, जब माननीय अमित शाह जी ने ज्वाइन कराया, और मैं अब तक हेलीकॉप्टर से चाहे लोकसभा का चुनाव हो चाहे विधानसभा का चुनाव हो, मैंने प्रचार प्रसार किया है सत्तासी बार।
हम्म। ये दो लोकसभा दो विधानसभा हाँ। कितने बार? एट्टी सेवन।
जी, एको पैसा नहीं लिया कोई भी।
पैसा कितना लिए थे वो प्रचार का? पवन सिंह बिना पैसा का बीजेपी का प्रचार करते हैं।
जी, कोई बीजेपी का आदमी बता दे कि हम पैसा दिए हैं पवन सिंह को।
फ्री ऑफ कॉस्ट.
जी, फिर वो जब बीजेपी ने अपनी पार्टी में मिला लिया तो बीजेपी क्या हेमा मालिनी को पैसे देती है, क्या सनी देओल को पैसे देती है, क्या मनोज तिवारी को पैसे देती है?
हम्म। हम्म। हम्म।
ये सभी स्टार है तो पैसे नहीं देती है, और ये लोग पैसे लेते भी नहीं है। अब मुझे जहाँ तक जानकारी है पवन सिंह ने पैसा नहीं लिया।
नहीं।
अब पवन सिंह की इच्छा है कि जब ये लोग बीजेपी में नहीं थे, बीजेपी का कोई प्रचार नहीं किए, तब इनको टिकट मिल सकती है, तो तो पवन सिंह को टिकट क्यों नहीं मिलना चाहिए?
हम्म। मतलब एकदम पवन सिंह आर पार के मूड में है। आर पार के मूड में एकदम।
2019 में उनको आसनसोल से लड़ाने का भी बात हुआ, जैसा पवन सिंह ने कहा, अब मैं भी जानता हूँ जी।
हम्म। हम्म हावड़ा हावड़ा।
उसके बाद से पवन सिंह माता पिताजी पूरे परिवार में कह दिए,
हावड़ा से लड़ाने की बात हुई थी हाँ।
लेकिन पता चला बाद में टिकट नहीं आए। टीवी देखते रह गए पवन सिंह। उनकी माँ को बहुत बुरा लगा। उनकी माँ ने कहा, बेटा ये तो तुम्हारे साथ अन्याय हो रहा है। अब पवन सिंह इस धरती पर अगर सबसे ज़्यादा किसी को मानते हैं तो उनकी माँ है। और माँ ने जब ऐसा कहा तो बेटे को क्या लगा होगा, आप खुद भी एक सुपुत्र है।
तो इस इस बार बेटा जो है आर पार के मूड में है।
एकदम आर पार के मूड में बोला कि मुझे बीजेपी अगर टिकट देती है तो स्वागत है, मुझे मेरे घर में मेरा आशीर्वाद प्राप्त हो जाएगा। अगर बीजेपी टिकट नहीं देती है तो मुझे चुनाव लड़ना है तो मैं किसी भी सीट से और किसी भी पार्टी से लड़।
नीतीश कुमार जी से काहे मिले थे?
हाँ, अब बता रहे हैं, नीतीश कुमार जी के मामले में तो थोड़ी बहुत बदनामी हो गई है हमारी, लेकिन सच्चाई ये है, नहीं वही तो सच्चाई बोल रहा हूँ,
मिलवाए आप ही थे? नहीं सब लोग तो बोल रहे हैं।
बोलने दीजिए।
हाँ।
मुझे किसी से, मुझे किसी से चरित्र प्रमाण पत्र नहीं लेना है।
हाँ।
देखिए, मैं बड़ा ही आप ही की तरह निडर आदमी हूँ, मेरी कलम तो कोई नहीं छीन लेगा।
हम्म वो और मैंने पूरे बिहार में सबसे ज़्यादा किसी पॉलिटिकल व्यक्ति का इंटरव्यू लिया है पूरे बिहार में तो वो आप हैं।
<laughs> जी।